Hello friends, welcome back to Gopal Study Point. Friends, आप सभी का आपके अपने YouTube channel Gopal Study Point में एक बार फिर से पुनः स्वागत करता हूं। और फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो सेशन में हम लेकर आए हैं मैथमेटिक्स के practice set नंबर सिक्स का। और फ्रेंड्स, इससे पहले हमने फाइव practice set already upload किए हैं। यदि आपने अभी तक उन सभी practice set को नहीं देखा है तो सिंपली आप अपने स्क्रीन को जैसे टच करेंगे तो टॉप राइट कॉर्नर पर आपको इस टाइप का एक आई का बटन दिखाई देगा। उस आई के बटन को प्रेस करके आप इससे पहले के सभी practice set को देख सकते हैं, अपनी तैयारी को बेहतर बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो सेशन में हमने उन सभी क्वेश्चनों को लिया है जो बार-बार परीक्षा में पूछे जाते हैं और ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखना है और सभी क्वेश्चनों को आपको स्वयं से भी एक बार अटेम्प्ट करना है। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं। और स्टार्ट करने से पहले आपसे गुजारिश है कि यदि आप चैनल पर नए हैं और अभी तक चैनल से नहीं जुड़ पाए हैं तो चैनल से जुड़ने के लिए सब्सक्राइब के लाल बटन को प्रेस करके आपको बेल आइकन को ऑन कर देना है, सो that आपका कोई भी सिंगल वीडियो मिस ना हो। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो सेशन। तो क्वेश्चन नंबर है वन, एक साड़ी की कीमत एक हज़ार रुपया है और इस पर बीस प्रतिशत, दस प्रतिशत तथा दस प्रतिशत क्रमिक डिस्काउंट देने के बाद उसकी क्या कीमत होगी। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और फ्रेंड्स बहुत ही शॉर्ट ट्रिक के माध्यम से हम इसको हल करेंगे, यानी कि बहुत चंद सेकंडों में ही इसका आंसर हो पाएगा और उसके लिए एक लाइन में ही इसका आंसर हो पाएगा। तो उसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है कि जो साड़ी की कीमत दी गई है वो साड़ी की कीमत हम यहाँ पर लिख लेते हैं और इनटू यहाँ पर जितना जो क्रमिक डिस्काउंट होता है, लगातार जो डिस्काउंट दी जाती है, उस डिस्काउंट को हम हंड्रेड में से माइनस करके लिखेंगे। तो यहाँ पर आप देखेंगे सबसे पहले डिस्काउंट दी जाती है ट्वेंटी परसेंट की, तो हंड्रेड में से ट्वेंटी को माइनस करेंगे तो कितना आएगा फ्रेंड्स, एट्टी आएगा और इसके अपॉन करेंगे हंड्रेड इंटू इसी प्रकार से टेन परसेंट की डिस्काउंट होगी तो हंड्रेड में से माइनस करेंगे टेन तो आएगा नाइन्टी और इसके अपॉन कर देंगे हंड्रेड। इसी तरह से यहाँ पर अगेन टेन है तो अगेन आएगा यहाँ पर नाइन्टी और अपॉन कर देंगे हंड्रेड। बस हो गया हमारा क्वेश्चन। तो फ्रेंड्स अभी देखिए यहाँ पर जीरो से ये जीरो कटी, इस जीरो से आप ये जीरो कट कर सकते हैं और इस जीरो से ये जीरो। अभी इन तीनों जीरो से आप ये तीनों जीरो कट कर सकते हैं। अभी एट की मल्टीप्लाई नाइन में करेंगे तो कितना आएगा फ्रेंड्स, सेवेंटी टू, और इंटू नाइन करेंगे तो आप यहाँ पर देखेंगे नाइन टू जा एटीन, वन एंड नाइन सेवन जा सिक्सटी थ्री और वन कितना होगा सिक्सटी फोर। तो यहाँ पर देखेंगे सिक्स फोर्टी एट क्या होगा, सिक्स फोर्टी एट इसका होगा फ्रेंड्स आंसर। तो डिस्काउंट के बाद जो कीमत होगी साड़ी की वो कितनी होगी, सिक्स फोर्टी रुपीज, जो कि आपका ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर होगा। उम्मीद करता हूं फ्रेंड्स आपको समझ आ गया होगा। बहुत ही शॉर्ट ट्रिक के माध्यम से हमने इसको हल किया है और जल्दी से जल्दी आप क्वेश्चन का आंसर निकाल सकते हैं यदि आप इस टाइप की शॉर्ट ट्रिक को एग्जाम में यूज करते हैं और अपने टाइम को सेव कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
यहाँ पर वीडियो को पॉज करके इस क्वेश्चन का आंसर देख सकते हैं। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो ट्रेनें नई दिल्ली से एक ही समय में प्रस्थान करती है। एक ट्रेन उत्तर को यानी कि उत्तर डायरेक्शन में जाती है, नॉर्थ डायरेक्शन में जाती है और जिसकी स्पीड कितनी है, 60 किलोमीटर पर आवर है। और दूसरी दक्षिण की ओर जाती है यानी कि साउथ की ओर जाती है और उसकी स्पीड कितनी है, 40 किलोमीटर पर आवर है की गति से चलती है। तो कितने घंटे पश्चात ये दोनों ट्रेनें परस्पर 150 किलोमीटर दूर होंगी? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन को करने का सिंपल बेसिक फॉर्मूला है हमारा जो स्पीड is equal to होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम। लेकिन उससे पहले आपको समझना है एक छोटा सा कंसेप्ट, और कंसेप्ट है यदि रेलगाड़ियां एक दूसरे के विपरीत दिशा में चलती है तो उस समय उनका जो रिलेटिव स्पीड होता है वो आपस में क्या हो जाता है, ऐड हो जाता है। तो यहाँ पर आप देखेंगे एक रेलगाड़ी नॉर्थ डायरेक्शन में जा रही है और दूसरी रेलगाड़ी हमारी साउथ डायरेक्शन में जा रही है। तो यहाँ पर दोनों की डायरेक्शन क्या है, अपोजिट है। तो यहाँ पर जो रिलेटिव स्पीड होगा वो होगा दोनों का एडिशन। तो यहाँ पर आप देखेंगे यदि मैं यहाँ पर रिलेटिव स्पीड की बात करता हूँ, सापेक्ष चाल की बात करता हूँ, तो सापेक्ष चाल होगी मेरी रिलेटिव स्पीड होगी। तो आप देखेंगे relative speed is equal to क्या होगा, 60 प्लस 40, 60 प्लस 40 यानी कि आपका कितना होगा, 100 किलोमीटर पर आवर। तो यहाँ पर मेरा रिलेटिव स्पीड आया 100 किलोमीटर पर आवर और जो डिस्टेंस दिया है फ्रेंड्स, डिस्टेंस, डिस्टेंस कितना दिया है आप यहाँ पर देखेंगे, डिस्टेंस दिया है 150 किलोमीटर। कितना दिया है, 150 किलोमीटर। तो फ्रेंड्स टाइम पूछा है तो टाइम हम अपना जो बेसिक फॉर्मूला होता है उसकी सहायता से निकाल लेते हैं। तो टाइम is equal to क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन स्पीड। क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन स्पीड होता है। तो यहाँ पर हमें डिस्टेंस भी दिया है 150 और टाइम हमारा जो स्पीड है वो दिया है कितना, 100। तो 150 अपॉन 100 आ जाएगा। तो यहाँ एक जीरो से एक जीरो कटेगी और फाइव थ्री जा फिफ्टीन और फाइव टू जा टेन, तो थ्री बाई टू क्या आया, थ्री बाई टू। तो थ्री बाई टू आवर आएगा इसका time, three by two hour इसका होगा टाइम। तो यहाँ पर आप देखेंगे थ्री बाई टू कौन सा ऑप्शन सही है हमारा, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, three by two is the correct answer. अभी नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे और उससे पहले यहाँ पर आप पॉज करके वीडियो को सोल्यूशन देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे फ्रेंड्स। बहुत ही अच्छे क्वेश्चन लिए हैं हमने इस वीडियो सेशन में और ये क्वेश्चन आपके परीक्षा में पूछे गए क्वेश्चंस हैं। सो आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आपको वीडियो को पॉज करके एक बार खुद से आप क्वेश्चन को अटेम्प्ट कीजिए, सो that friends आप अपने आप को भी चेक कर सकते हैं कि आपकी तैयारी किस लेवल पर चल रही है। तो क्वेश्चन है हमारा, यदि रेखाएं three x plus two k y minus two is equal to zero and two x plus five plus one is equal to zero क्या है, समांतर है, यानी कि एक दूसरे के क्या है, पैरेलल है। तो हमें के की वैल्यू ज्ञात करनी है। तो इसके लिए सबसे पहले फ्रेंड्स आपने अपनी बेसिक क्लासेस में पढ़ा होगा कि जो लाइन का जो इक्वेशन होता है एक सरल रेखा के लिए, तो वो होता है फ्रेंड्स आपने पढ़ा होगा A x plus B y plus c is equal to zero. तो यहाँ पर इस इक्वेशन से हम इन दोनों इक्वेशन की क्या करेंगे, कंपैरिजन करेंगे। तो यहाँ पर पहले के लिए मान लेते हैं कि ए वन एक्स, दूसरे के लिए b one y and c one is equal to zero. इसी तरह से a two x plus b two y plus c two is equal to zero. तो यहाँ से फ्रेंड्स हमें के की वैल्यू निकालनी है, तो इसके लिए सबसे पहले पहली इक्वेशन से हमें ए वन और बी वन की वैल्यू निकाल लेते हैं। तो फ्रेंड्स पहली इक्वेशन से ए वन यानी कि जो x का गुणांक होता है, x का गुणांक यहाँ पर क्या है ए वन, तो इसकी सीधे सीधे कंपैरिजन फर्स्ट इक्वेशन से करेंगे और यहाँ से ए वन की वैल्यू क्या हो जाएगी, थ्री हो जाएगी। और इसी तरह से बी वन की वैल्यू क्या हो जाएगी, यहाँ पर टू के हो जाएगी। तो इसी तरह से जो हमारी ए टू और बी टू वाई है इसकी कंपैरिजन करेंगे दूसरी इक्वेशन से, तो यहाँ से निकाल लेंगे ए टू की वैल्यू टू हो जाएगी और बी टू की वैल्यू यहाँ पर फाइव हो जाएगी। तो चलिए फ्रेंड्स इस क्वेश्चन को कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने आपको अभी बताया है कि हमारा पहला इक्वेशन दिया है ये और दूसरा इक्वेशन ये दिया है। तो यहाँ पर सबसे पहले हमने ये जो इक्वेशन है इस इक्वेशन से हम कंपैरिजन करेंगे कौन से वाली का, फर्स्ट वाली का। तो इससे यहाँ से ए वन की वैल्यू निकालेंगे थ्री और ए टू की निकालेंगे टू कंपैरिजन के बाद। तो यहाँ पर आप देखेंगे बी वन की वैल्यू टू की आएगी और बी टू की वैल्यू इसी तरह से हमारी क्या आएगी, फाइव आएगी। तो अभी फ्रेंड्स हमारा जब भी दो लाइनें पैरेलल होती है तो उस समय जो इनके गुणांक होते हैं उनके बीच में एक रिलेशन होता है, यानी कि इनके कॉन्स्टेंट्स के बीच में एक रिलेशन होता है। और रिलेशन क्या होता है, A one upon A two is equal to B one upon B two. तो यहाँ पर देखेंगे आप ए वन की वैल्यू थ्री है और बी ए टू की वैल्यू टू है। इसी तरह से बी वन की वैल्यू टू के है और हमारा बी टू की वैल्यू क्या है, फाइव है। तो अभी हम क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करते हैं और क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से के की वैल्यू निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर के की वैल्यू आएगी फिफ्टीन बाई फोर। अब फिफ्टीन बाई फोर आएगी, आप देखेंगे फिफ्टीन बाई फोर कौन सा ऑप्शन आपका सही है, ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर है। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको समझ आ गया होगा। और फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने सॉल्यूशन भी दिया है, आप वीडियो को पॉज करके एक बार सॉल्यूशन को देख सकते हैं। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अप्रोच करेंगे, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरा कि किसी संख्या के घन और वर्ग में अंतर उसकी दुगनी संख्या के वर्ग के बराबर देखी गई है, तो संख्या बताइए। तो फ्रेंड्स बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और क्वेश्चन को हमें बिल्कुल क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ही सॉल्यूशन करना है इसका। तो इसके लिए सबसे पहले क्या दिया है फर्स्ट लाइन में, किसी संख्या के घन और वर्ग का अंतर, यानी कि घन सपोज संख्या x है तो इसका घन क्या होगा, x की पावर थ्री माइनस वर्ग का अंतर, यानी कि वर्ग क्या होगा, एक्स स्क्वायर होगा, और इनका जो अंतर है वो क्या है, उसकी दुगनी संख्या के वर्ग के बराबर देखी गई है। तो दुगनी यानी कि टू एक्स का होल स्क्वायर के बराबर देखा गया है। तो फ्रेंड्स हमें क्या निकालना है, संख्या यानी कि x की वैल्यू कैलकुलेट करना है। अभी हमारा क्वेश्चन बिल्कुल आसान हो गया है। तो अभी यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर मेरा होगा एक्स क्यूब माइनस एक्स का स्क्वायर is equal to यहाँ पर हो जाएगा फोर एक्स स्क्वायर। क्या होगा फ्रेंड्स, फोर एक्स स्क्वायर। तो फ्रेंड्स आप यहाँ पर देखेंगे कि जो हमारा एक्स स्क्वायर है जब इधर जाएगा तो यहाँ पर हो जाएगा ये प्लस का एक्स स्क्वायर, तो यानी कि एक्स क्यूब की जो वैल्यू होगी वो किसके बराबर होगी, four x square plus one, यानी कि आपका फाइव एक्स स्क्वायर के बराबर हो जाएगा। अभी मैं इसको अच्छे से एक बार लिख लेता हूँ। यहाँ पर आप देखेंगे जो वैल्यू होगी, तो फ्रेंड्स ये वैल्यू होगी आपकी x cube is equal to जो माइनस एक्स स्क्वायर था वो दूसरी साइड में गया तो ये बराबर हो जाएगा four x square plus x square कितना होगा, फाइव एक्स स्क्वायर। तो यहाँ पर फ्रेंड्स इस एक्स स्क्वायर से एक्स क्यूब यानी कि दो वैल्यू कट जाएगी तो यहाँ पर एक एक्स बचेगा। तो यहाँ पर एक्स की जो वैल्यू आएगी वो आएगी कितनी फ्रेंड्स, फाइव आएगी। तो अभी आप ऑप्शन को देखेंगे कौन सा ऑप्शन सही है हमारा, हमारा ऑप्शन जो बी है इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर होगा। मैं उम्मीद करता हूं फ्रेंड्स आपको समझ आ गया होगा। और यहाँ पर आप वीडियो का सॉल्यूशन भी आप देख सकते हैं वीडियो को पॉज करके, यानी कि इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन। सो फ्रेंड्स यदि आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और साथ के साथ इस वीडियो को अपने सभी फ्रेंड्स में व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप पर शेयर कर दीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि किसी धन का साधारण ब्याज मूलधन का आधा हो। बहुत ही अच्छे सेलेक्टिव क्वेश्चन लिए हैं फ्रेंड्स, यदि आप देखेंगे तो आप खुद भी इसको एक बार ट्राई करेंगे तो आप समझ सकते हैं कि क्वेश्चन की जो ग्रेविटी है वो कितनी सही है। यदि किसी धन का साधारण ब्याज मूलधन का आधा हो और ब्याज दर वर्षों की संख्या की आधी हो तो वर्षों की संख्या ज्ञात कीजिए। तो फ्रेंड्स इसके लिए क्या है, हमें क्वेश्चन के अकॉर्डिंग चलना है। तो यहाँ पर क्या दिया है, यहाँ पर दिया है यदि किसी धन का साधारण ब्याज मूलधन का क्या हो, आधा, यानी कि जो सिंपल इंटरेस्ट है, जो एस आई है वो क्या दिया है, पी बाई टू दिया है, पी बाई क्या दिया है, टू दिया है। और फ्रेंड्स जो रेट है यानी कि जो ब्याज की दर है वो क्या दिया है, वो दिया है वर्षों की संख्या की आधी, यानी कि टी बाई टू दिया है। क्या दिया है, टी बाई टू दिया है। तो फ्रेंड्स इसके लिए क्या होगा, हमारा सिंपल इंटरेस्ट का फॉर्मूला क्या होगा, पी आर टी अपॉन क्या होगा, P R T upon hundred होगा, P R T upon hundred. इसको मैं इस तरह से लिख लेता हूँ फ्रेंड्स, यहाँ पर देखेंगे आप, यहाँ पर मेरा जो फॉर्मूला होता है एस आई का यानी कि सिंपल स्टैंड इंटरेस्ट का, वो होता है पी R T upon hundred, ये होता है फ्रेंड्स। तो यहाँ पर मैंने अभी आपको बताया है कि जो एस आई है वो क्या है, मूलधन का आधा है, यानी कि पी बाई टू है, और यहाँ पर पी होगा और आर की जो वैल्यू है वो क्या है, टी बाई टू है, यानी कि जो टाइम है उसकी आधी है। तो टी बाई टू तो टू नीचे चला जाएगा और इंटू यहाँ पर एक टी और आएगा और इंटू नीचे क्या लिखते हैं हंड्रेड। तो इस तरह से हमारा क्वेश्चन बन जाएगा। तो यहाँ से आप देखेंगे पी से मैं पी कट कर देता हूँ और यहाँ से टू से टू कट हो जाएगा। तो यहाँ पर होगा टी का स्क्वायर is equal to क्या होगा, क्रॉस मल्टीप्लाई में हंड्रेड दूसरी तरफ चला जाएगा, यानी कि हंड्रेड इस साइड चला जाएगा। तो T square is equal to क्या होगा हंड्रेड। तो यहाँ पर मैं लिख सकता हूँ टी स्क्वायर is equal to क्या होगा फ्रेंड्स, हंड्रेड होगा। और टी is equal to क्या होगा, हंड्रेड का अंडर रूट, जो कि होता है कितना, टेन। तो टेन क्या है, टी टाइम है, तो टेन ईयर। क्या आएगा आंसर, टेन ईयर आएगा। वर्षों की संख्या पूछी गई है तो दस साल इसका आंसर आएगा, यानी कि आपका ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एक माली के पास क्या है, वन थाउजेंड पौधे हैं। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। वह इन पौधों को इस प्रकार लगाना चाहता है कि जिससे पंक्तियों और स्तंभों स्तंभों की संख्या क्या हो, समान हो, यानी कि उसमें जितनी रोज होनी चाहिए उतने ही उसमें कॉलम होने चाहिए। तो इसके लिए उसको कम से कम कितने अधिक पौधों की आवश्यकता होगी, तो कम से कम कितने अधिक पौधों की आवश्यकता होगी। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आप देखेंगे आपको एक तरह से इसको एक तरह से पूर्ण वर्ग संख्या में निकालनी है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको देखना है कि वन थाउजेंड में हम कितना जोड़ें कि एक पूर्ण वर्ग संख्या बन जाए। तो फ्रेंड्स यदि हम इसमें ऑप्शन साइड से लेके चलेंगे इस क्वेश्चन को, तो यहाँ पर सबसे पहले आप यदि देखेंगे, यदि मैं इसमें ट्वेंटी फोर जोड़ देता हूँ तो वन थाउजेंड में यदि मैं ट्वेंटी फोर जोड़ देता हूँ तो मेरा आता है one zero three, one zero two four. कितना आएगा फ्रेंड्स, वन जीरो टू फोर, यानी कि one thousand plus twenty four is equal to आएगा one zero twenty four, one zero twenty four. और वन जीरो जो ट्वेंटी फोर होता है वो क्या होता है, वो होता है आपका कितना होता है फ्रेंड्स, थर्टी टू का होल स्क्वायर होता है, जो कि एक तरह से पूर्ण वर्ग संख्या बन जाती है। तो पूर्ण वर्ग संख्या कब बनेगी, यदि हम इसमें ट्वेंटी फोर जोड़ेंगे। तो ट्वेंटी फोर जोड़ने से यदि पूर्ण वर्ग संख्या बन जाएगी तो फ्रेंड्स एक रो में जितने भी पौधे होंगे उसी तरह से कॉलम में भी उतने ही पौधे आ जाएंगे। तो इस तरह से इसका जो राइट आंसर होगा फ्रेंड्स वो होगा आपका ऑप्शन नंबर बी। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको समझ आ गया होगा। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे और यहाँ पर आप वीडियो का सॉल्यूशन देख सकते हैं, क्वेश्चन का सॉल्यूशन। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। यदि दस छात्रों में से तीन की आयु क्या है, बीस वर्ष है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, एवरेज का क्वेश्चन है, क्योंकि मैंने हर एक टॉपिक से एक एक क्वेश्चन लिया है, सो that friends अभी आपके सभी टॉपिक क्या होगा एक बार रिवाइज हो जाएंगे।
सो दैट फ्रेंड्स जब भी मैं practice set लेकर आता हूँ मेरा ध्यान उस तरफ जाता है जिससे टॉपिक से अक्सर क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो मैं उन्हीं टॉपिक से क्वेश्चन लेकर आता हूं और क्वेश्चन की आप ग्रेविटी को देख सकते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि 10 छात्रों में से 3 की आयु क्या है, 20 वर्ष है, और 4 की 21 वर्ष है और 3 की 22 वर्ष थी, तो उनकी औसत आयु हमें बतानी है। तो फ्रेंड्स इसके लिए सबसे पहले हमें क्या करना होगा, सबसे पहले हम 3 छात्रों की जो कुल एज है वो निकाल लेते हैं। 3 छात्रों की कुल एज कितनी होगी, तो 3 में मल्टीप्लाई करेंगे कितने की, 20 की, क्योंकि जब भी हम टोटल निकालते हैं तो जो आयु दी होती है उसमें छात्रों की संख्या से गुणा कर देते हैं। तो यहाँ पर 3 गुणा क्या करेंगे, 20, तो मेरा आ जाएगा कितना, 60। इसी तरह से 4 छात्रों की कुल एज होगी कितनी, 4 गुना 21, कितना हो जाएगा फ्रेंड्स यहाँ पर 84 हो जाएगा। और इसी तरह से लास्ट के जो 3 छात्र हैं उनकी जो एज होगी वो कितनी होगी, 3 इंटू ट्वेंटी टू, यानी कि आपका कितना हो जाएगा, 66 हो जाएगा। तो इस तरह से हमारा टोटल एज कितना होगा फ्रेंड्स, टोटल एज कितना होगा, सभी को ऐड कर लेते हैं। तो टोटल एज होगा कितना, फोर प्लस सिक्स कितना होगा, 0, और यहाँ पर six eight fourteen, fourteen six कितना होगा, 20, और 1 इसका होगा कैरी, यानी कि 21। तो इस तरह से कितना होगा, 210। कितनी होगी टोटल एज, 210। तो फ्रेंड्स यहाँ पर एवरेज क्या होता है, एवरेज एज निकालनी है, तो एवरेज एज बराबर कितना होगा फ्रेंड्स, यहाँ पर टोटल एज क्या आएगा फ्रेंड्स, टोटल, टोटल एज जो हमने निकाली अपॉन छात्रों की संख्या। तो छात्रों की संख्या यानी कि जितने भी छात्र हैं, छात्र कितने हैं वो उसकी संख्या से हम इसके भाग देते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देखेंगे टोटल एज कितनी है हमारी, 210 है, और छात्रों की संख्या कितनी है, 10। तो 10 से इसे काटेंगे तो कितना आ जाएगा फ्रेंड्स यहाँ पर 21। तो एवरेज एज कितनी आएगी हमारी, 21। तो आप देखेंगे ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे और यहाँ पर वीडियो को पॉज करके आप सॉल्यूशन को देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरा, बहुत ही अच्छे क्वेश्चन लिए हैं, आप भी खुद वीडियो को एक बार पॉज कीजिए और क्वेश्चन को स्वयं से एक बार अटेम्प्ट कीजिए। क्वेश्चन है, एक नाव जिसकी शांत जल में गति कितनी दी गई है, 6 किलोमीटर पर घंटा दी गई है। और फिर उसके बाद पूछा गया कि 1 किलोमीटर की दूरी नदी के प्रवाह के विरुद्ध 15 मिनट में तय करती है, तो नदी के प्रवाह की गति कितनी होगी। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। सो फ्रेंड्स सबसे पहले हम यहाँ पर देखेंगे कि हम मान लेते हैं कि नदी का जो वेग है सपोज कितना है, एक्स किलोमीटर पर आवर है। कितना है, एक्स किलोमीटर पर आवर है। तो यदि नाव का और नाव का जो वेग दिया गया है वो कितना दिया है, बोट की वेलोसिटी कितनी दी गई है, वो दी गई है 6 किलोमीटर पर आवर। कितना, 6 किलोमीटर पर आवर दी गई है। तो यदि फ्रेंड्स इनका मैं, अ, यानी कि नदी के विपरीत दिशा में यदि नाव का वेग देखूं तो यहाँ पर विपरीत यानी कि प्रवाह के विरुद्ध बात की गई है, तो कितना होगा फ्रेंड्स हमारा 6 में से x माइनस हो जाएगा। तो यानी कि नदी के विपरीत नाव का वेग कितना होगा, बोट की जो वेलोसिटी होगी, बोट की वेलोसिटी बोट की वेलोसिटी कितनी होगी, वेलोसिटी तो कितनी होगी फ्रेंड्स, ये होगी कितनी होगी सिक्स माइनस एक्स, क्योंकि विरुद्ध बात कही गई है, विपरीत बात कही गई है, तो विपरीत में क्या होता है हम माइनस कर देते हैं सिक्स माइनस एक्स। अभी फ्रेंड्स यहाँ पर आप देखेंगे कि जो नाव का जो वेग होगा वो क्या होगा, दूरी अपॉन समय होगा। क्या होता है फ्रेंड्स, वेग बराबर क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन टाइम, जो कि हमें पता है। तो सिक्स माइनस एक्स की जो वैल्यू बराबर होगी डिस्टेंस अपॉन टाइम, तो डिस्टेंस कितना है आप देखेंगे यहाँ पर एक किलोमीटर दिया गया है, तो वन अपॉन और टाइम कितना दिया गया है आप यहाँ पर देखेंगे फिफ्टीन मिनट, और फिफ्टीन मिनट को फ्रेंड्स यदि आप घंटे में चेंज करेंगे तो उसको सिक्सटी से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा आपका वन बाई फोर, तो वन बाई फोर, तो फोर ऊपर चला जाएगा वन बाई फोर में। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि six minus x is equal to क्या होगा आपका फोर आएगा। कितना आएगा friends, six minus x is equal to कितना आएगा, फोर आएगा। एक्स को इधर भेज देते हैं, फोर को इधर ले आते हैं, तो six minus four is equal to क्या होगा एक्स, या एक्स is equal to कितना होगा टू, टू किलोमीटर पर आवर। तो जो फ्रेंड्स यहाँ पर नदी के प्रवाह की गति हमें बतानी है तो गति कितनी होगी, वो होगी टू किलोमीटर पर आवर, जो कि आपका फ्रेंड्स यहाँ पर देखेंगे ऑप्शन नंबर जो ए है इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर होगा। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पर आप वीडियो को पॉज करके इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन देख सकते हैं। अभी फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरा, यहाँ पर आप देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है five to the power a is equal to three one two five, तो five to the power a minus three की वैल्यू ज्ञात करनी है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, इस टाइप के क्वेश्चन को करने का तरीका होता है five to the power a is equal to three one two five, तो थ्री वन टू फाइव के क्या कर लीजिए, फैक्टर कर लीजिए। तो थ्री वन टू फाइव के जैसे हम फैक्टर करते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे इसको इस तरह से हम इसको यानी कि फाइव से एक बार डिवाइड कर लेते हैं, तो यहाँ पर देखेंगे फाइव, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, कितना बचा वन हो गए ट्वेल्व, फाइव टू ज़ा टेन और फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव। इसी तरह से फाइव से काटेंगे तो यहाँ आएगा मेरा वन ट्वेंटी फाइव, फिर अगेन फाइव से काटेंगे कितना आएगा ट्वेंटी फाइव, फिर अगेन फाइव से काटेंगे तो अगेन आएगा फाइव। तो फाइव की कितनी पावर आ जाएगी, यहाँ पर आप देखेंगे फाइव की पावर कितनी आ जाएगी one two three four five, five. तो फाइव की पावर कितनी आएगी यहाँ पर, इसको मैं लिख सकता हूँ फाइव की पावर फाइव। तो इस तरह से यहाँ पर जब आधार यानी कि बेस इक्वल होते हैं तो उनकी पावर भी आपस में क्या हो जाती है, इक्वल हो जाती है। तो इस तरह से ए की जो वैल्यू आएगी फ्रेंड्स वो आएगी कितनी, फाइव आएगी। लेकिन हमें वैल्यू निकालनी है फाइव की पावर ए माइनस वन की। तो फाइव की power a minus one, a की वैल्यू कितनी रखेंगे, यहाँ पर फाइव रखेंगे, ए की वैल्यू कितनी रखेंगे, यहाँ पर फाइव रखेंगे और क्या रखेंगे फिर माइनस थ्री। यहाँ पर आप देख सकते हैं क्योंकि फ्रेंड्स मैंने ए की जो वैल्यू निकाली वो कितनी निकाली फाइव, तो हमें निकालना है फाइव की पावर ए माइनस थ्री की वैल्यू। तो यहाँ पर फाइव की वैल्यू, ए की वैल्यू आएगी फाइव माइनस थ्री, तो इस तरह से फाइव की वैल्यू कितनी आएगी? टू। तो फाइव की टू का मतलब कितना होता है? ट्वेंटी फाइव। तो आंसर कितना होगा फ्रेंड्स आपका? ट्वेंटी फाइव, जो कि आपका ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है फ्रेंड्स और इजी वे में हमने इसको सोल्व किया है। आपको जस्ट कंसेप्ट का पता होना चाहिए, आंसर को तुरंत आपका निकल आएगा। अभी next question and the last question of this video देख लेते हैं फ्रेंड्स। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन है फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देखेंगे कि four seven six four to the power one seven nine five को पाँच से भाग दिया जाता है तो शेषफल हमें निकालना है, तो शेषफल क्या होगा। फ्रेंड्स इस क्वेश्चन को करने के लिए मैं आपको एक छोटे से कंसेप्ट के थ्रू आपको समझाना चाहूँगा कि सबसे पहले जब भी कोई इस टाइप का क्वेश्चन दिया जाता है उसको हम इसको इस तरह से हम लिख लेते हैं। सपोज फोर सेवन सिक्स फोर की पावर है मेरी वन सेवन नाइन फाइव। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देखेंगे मैं इस क्वेश्चन को इस तरह से मैं लिख सकता हूँ, लिख लेता हूँ कि पाँच से इसको भाग देना है तो पाँच से इसको भाग देना है, तो इसको four seven six five minus one to the power one seven nine five और अपॉन फाइव मैंने इसको इस तरह से लिख लिया, क्योंकि फ्रेंड्स यदि मैं इसमें से माइनस कर देता हूँ वन तो इस पर कोई भी प्रभाव नहीं पड़ेगा। और फ्रेंड्स ये जो क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन को अभी हमें देखना है कि जो, जो संख्या है four seven six five minus one upon five है, इसको मैं इस तरह से लिख सकता हूँ माइनस वन की power one seven nine five, क्योंकि जब हम इसको सोल्व करते हैं तो हम इसको लास्ट टर्म को लेते हैं। तो फ्रेंड्स माइनस वन की power one seven nine five upon five. अभी जब भी किसी माइनस के ऊपर में कोई ओड संख्या होती है तो फ्रेंड्स उसका हमेशा क्या होता है, माइनस आता है, और अपॉन क्या आएगा, फाइव। तो इसका क्या आएगा फ्रेंड्स यहाँ पर माइनस वन अपॉन फाइव, तो यहाँ पर आ जाएगा मेरा माइनस वन अपॉन फाइव। लेकिन फ्रेंड्स यहाँ पर हमें रिमाइंडर ज्ञात करना है, तो कभी भी इसका रिमाइंडर ज्ञात करना होता है तो नीचे के हर में ऊपर का अंश क्या कर देते हैं, ऐड कर देते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर होगा फाइव, ऐड करेंगे माइनस वन को तो माइनस वन इस तरह से ही लिखा जाएगा, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा फोर। कभी भी इसका रिमाइंडर ज्ञात करना है तो इस तरह से हमारी जो संख्या आती है friends minus one upon five, तो इसमें ऊपर का जो हमारा अंश होता है उसे हर में क्या कर देते हैं, ऐड कर देते हैं, यदि हमारा क्या है डिजिट हमारा ओड दिया हुआ है। तो इस तरह से फ्रेंड्स इसमें आएगा five minus one is equal to कितना, फोर। और फ्रेंड्स इस क्वेश्चन यानी कि इसी टाइप के ऊपर क्वेश्चन जितने भी बनते हैं उनका मैं एक सेपरेट वीडियो आपको दूंगा। जो भी रिमाइंडर के ऊपर क्वेश्चन बनेंगे उनके लिए मैं एक अलग से एक वीडियो बनाऊंगा, क्योंकि फ्रेंड्स इसके क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होते हैं और बार-बार परीक्षा में पूछे जाते हैं। तो इस टॉपिक के ऊपर मैं एक सेपरेट वीडियो आपको देने वाला हूँ जिससे कि आपका हर एक कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा रिगार्डिंग आपका रिमाइंडर। सो फ्रेंड्स मैं उम्मीद करूंगा कि फ्रेंड्स आपका वीडियो, आपको वीडियो पसंद आया होगा। और यहाँ पर इसका जो आंसर था वो था फ्रेंड्स आपका ऑप्शन नंबर डी। यदि फ्रेंड्स आपको ये वीडियो थोड़ा बहुत भी हेल्पफुल सिद्ध हुआ है आपके लिए थोड़ा बहुत भी यानी कि सहायक सिद्ध हुआ है तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स में इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। और फ्रेंड्स, यदि आप चैनल पर नए हैं, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। साथ के साथ एक बेल आइकन भी बन के आएगा, उसको भी आपको प्रेस करना है सो that friends आपका कोई भी वीडियो मिस ना हो, बराबर आपको वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें बिना किसी रुकावट के और बिना किसी सर्च के। फ्रेंड्स, चैनल से जुड़ना एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट होता है, इसमें आपका कोई भी चार्ज नहीं कटता है। इस चैनल से आपको निश्चित ही मदद मिलेगी। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो सेशन में। तब तक के लिए आपका दिन शुभ हो, मंगलमय हो और इसी शुभकामना के साथ आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय Bharat and thanks for watching this video.